जय हिंद दोस्तों, उम्मीद है आप सबको स्वस्थ होंगे। DozuMe Civil engineering course में आप सबका स्वागत है। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। इससे पहले अगर आप बाकी क्लास नहीं किए हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है प्लेलिस्ट का, आप प्रीवियस क्लास में जाकर अटेंड कर सकते हैं। आज हमारा क्लास का टॉपिक है Water Supply, तो चलिए शुरू करते हैं। Question number 1, the polluted water is one which, option A contains pathogenic bacteria, option B consists of undesirable substance make it unfit for drinking and domestic use, option C is safe and suitable for drinking and domestic use, option D is contaminated. अगर आपको आंसर पता है वीडियो पॉज कीजिए, कमेंट में क्वेश्चन नंबर 1 के साथ उसका आंसर लिखिए। देखिए पॉल्यूटेड वाटर क्या है, ऑब्वियसली ये आप जानते ही होंगे। पॉल्यूटेड वाटर वो है जो ना ड्रिंकिंग के लिए ना कोई ह्यूमन यूज के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हो, that is polluted water. That's mean option B will be the correct answer. Consist of undesirable substance, ऐसा कुछ सब्सटेंस है which make it unfit for drinking and domestic use. ठीक है। Question number 2, the most common cause of acidity in water. Common cause of acidity in water is option A oxygen, option B nitrogen, option C hydrogen, option D carbon dioxide. अगर आपको आंसर पता है क्वेश्चन नंबर 2 और उसका आंसर कमेंट कीजिए आप। एसिडिटी जब भी दिखेगा आपको वाटर में, एसिडिटी का मेन कॉज होता है कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, चलिए move to next question. Question number 3, the process in which the chlorination is done beyond the break point is known as option A pre chlorination, option B post chlorination, option C super chlorination, option D break point chlorination. अब देखिए क्लोरिनेशन समझने से पहले हम लोग को 8 टर्म के बारे में थोड़ा पता होना चाहिए। क्या क्या है। एक होता है प्लेन क्लोरिनेशन। प्लेन क्लोरिनेशन क्या है? जहां पे वाटर सेटिस्फाइड आपका फिल्ट्रेशन नहीं है, सेटिस्फाइड अमाउंट में फिल्ट्रेशन नहीं है, तुरंत उसको यूज करना है, तो वहां पे नॉमिनल एक अमाउंट क्लोरीन ऐड कर दिया जाता है। ठीक है, बहुत बार नॉर्मल वाटर में भी ऐड किया जाता है chlorine for safe use, that is plain chlorination. Pre chlorination क्या है, आप नाम से समझिए, प्री क्लोरिनेशन पहले क्लोरिनेशन, पहले किस चीज का पहले, सेडिमेंटेशन टैंक और फिल्ट्रेशन टैंक में भेजने से पहले, सेडिमेंटेशन करने से पहले क्लोरीन मिला दिया जाता है। प्री क्लोरिनेशन, पहले क्लोरिनेशन बाद में sedimentation, that is pre chlorination. Post chlorination क्या है, इसका उल्टा है। पोस्ट क्लोरिनेशन यानी कि पहले सेडिमेंटेशन होगा उसके बाद क्लोरीन ऐड किया जाएगा और डिस्ट्रीब्यूशन किया जाएगा उसके बाद, यानी कि सेडिमेंटेशन के बाद क्लोरीन ऐड किए हम, उसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन टैंक में हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे उसको। ये हो गया पोस्ट क्लोरिनेशन। तीसरा टर्म है मल्टीपल या डबल क्लोरिनेशन। मल्टीपल या डबल क्लोरिनेशन क्या है? जहां पे प्री और पोस्ट दोनों किया जाता है। वाटर को सेडिमेंटेशन टैंक में भेजने से पहले भी क्लोरीन ऐड किया जाता है और सेडिमेंटेशन में फिल्टर होने के बाद भी क्लोरीन ऐड कर दिया जाता है। That is multiple और डबल क्लोरिनेशन। ये तो हो गया, तो प्लेन हो गया, प्री हो गया, पोस्ट हो गया, डबल डबल क्लोरिनेशन हो गया। चौथा एक टर्म आप जान लीजिए जिसका नाम है रेसिडुअल क्लोरीन। रेसिडुअल क्लोरीन क्या है? बहुत क्लोरीन क्यों ऐड करते हैं हम लोग? अनयूजेबल जो सब्सटेंस है, बैक्टीरिया है, फंगी है, एल्गी है, उसको रिमूव करने के लिए फैक्टर हम लोग यूज करते हैं क्लोरीन, ठीक है। अब वाटर को जब हम स्टोर करेंगे, स्टोर करने के बाद भी तो हम उसमें डेवलप्ड हो ही सकता है, क्योंकि ऐसा नहीं कि आज ही फिल्टर की आज ही इस्तेमाल कर लिए वाटर। वाटर तो वाटर कैपेसिटर में स्टोरेज रहता है वहां पे, तो वाटर स्टोरेज के दौरान वो एल्गी या बैक्टीरिया वहां पे फॉर्म ना हो जाए, इसीलिए लिटिल अमाउंट क्लोरीन, वो डिजायरेबल अमाउंट कैलकुलेशन से निकलता है, वो अमाउंट क्लोरीन ऐड मतलब ज्यादा एक ऐड किया जाता है कि स्टोरेज में वो फैक्टर ऑफ सेफ्टी बना रहे हैं, that is residual chlorine, जो रेसिड्यू करता है, रह जाता है एट that point chlorination के बाद भी वो बच जाता है फॉर फ्यूचर यूज, ठीक है, that is residual chlorine. Next है break point chlorination. Break point chlorination क्या है? ब्रेक पॉइंट क्लोरिनेशन वो अचीव्ड क्लोरिनेशन फॉर्म है जहां पे फुल कंप्लीटेड क्लोरिनेशन होने के बाद भी एक सर्टेन अमाउंट क्लोरीन जो है रेसिड्यूल में डिजायरेबल सब्सटेंस हिसाब से रह जाता है, that is break point chlorination. Next है हमारा सुपर क्लोरिनेशन। सुपर क्लोरिनेशन कब इस्तेमाल किया जाता है? सुपर क्लोरिनेशन नाम से हम समझ गए होंगे आप लोग कि ब्रेक पॉइंट क्लोरिनेशन के ऊपर ये है, ब्रेक पॉइंट में जितना अमाउंट क्लोरीन था इससे भी ज्यादा किया जाता है सुपर क्लोरिनेशन में। क्यों? ये बहुत बहुत बार यूज किया जाता है जहां पे वाटर बॉर्न डिजीज का खतरा रहता है, डायरिया हो सकता है, कॉलेरा हो सकता है, कुछ भी वाटर बॉर्न डिजीज जो है उसके वजह से फैक्टर ऑफ सेफ्टी के लिए ऐड किया जाता है सुपर क्लोरिनेशन। अब क्लोरिनेशन के बाद क्लोरीन ऐड कर दिए, वाटर ट्रीट हो गया, उसके बाद एक्स्ट्रा जो क्लोरीन है उसको रिमूव कर दिया जाता है, which process is known as dechlorination. Dechlorination एक लास्ट पॉइंट टर्म है हमारा। डिक्लोरिनेशन प्रोसेस के द्वारा जो एक्सेस जो क्लोरीन है वो रिमूव कर दिया जाता है, डिजायरेबल रेसिडुअल अमाउंट वो रिटर्न कर जाता है वहां पे, और उसके ज्यादा जो क्लोरीन है उससे भी ज्यादा जो अमाउंट हम क्लोरीन ऐड किए हैं उसको रिमूव कर दिया जाता है डिक्लोरेशन प्रोसेस से। जैसे कि हम लोग <clears throat> एक्टिवेटेड कार्बन इस्तेमाल करते हैं, एमोनिया इस्तेमाल करते हैं, इस तरह का केमिकल कंपाउंड इस्तेमाल करके हम लोग डिक्लोरेशन प्रोसेस कंप्लीट करते हैं। तो क्वेश्चन क्या था हमारा? The process in which the chlorination is done beyond the break point, break point से भी ज्यादा क्या होगा? सुपर क्लोरिनेशन, सिंपल सा। अब देखिए यहां से बहुत सारा क्वेश्चन लेकिन आ सकता था, ऐसा क्वेश्चन पूछा सकता था process in which the chlorination done before the sedimentation process, sedimentation से पहले जहां पे क्लोरिनेशन किया जाता है क्या होगा? Pre chlorination. अगर क्वेश्चन ये आता कि ऐसा कौन सा क्लोरिनेशन मेथड है जहां पे सेडिमेंटेशन के बाद ऐड किया जाता है chlorination, that is post chlorination. अगर पूछा जाएगा दोनों जगह ऐड करें, ऐड करेंगे तो मतलब प्री और पोस्ट, पहले भी और बाद में भी, सेडिमेंटेशन के पहले और सेडिमेंटेशन होने के बाद, क्या हो जाएगा फिर वो मल्टीपल या डबल क्लोरिनेशन। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ बढ़ते हैं। The effective size of sand particle used in slow sand filter, option A 0.25 to 0.35 mm, option B 0.35 to 0.60 mm, option C 0.50 to 0.80 mm, option D 1.00 to 1.80 mm। अगर आपको आंसर पता है तो वीडियो पॉज कीजिए, क्वेश्चन नंबर 5 लिखिए और उसका कमेंट कीजिए आंसर आप। देखिए दो क्वेश्चन पूछ सकता है। स्लो सैंड फिल्टर में सैंड का पार्टिकल का साइज होता है 0.15 से 0.35 mm तक, 0.15 mm से 0.35 mm तक। क्लियर हो गया चीज। दूसरा है rapid sand filter. Rapid sand filter में सैंड का साइज रहता है 0.5 mm से 1 mm तक। स्लो सैंड में 0.15 से 0.35, यहाँ पे तो 0.25 दिया हुआ है तो 0.15 और 35 के बीच में ही आ जाता है, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो 0.15 से 0.35 ये हो गया आपका स्लो सैंड फिल्टर के लिए। रैपिड सैंड के लिए थोड़ा सा ज्यादा, अ, ग्रेन साइज, थोड़ा सा कोर्स सैंड इस्तेमाल किया जाता है, जो कि 0.5 से 1 mm दोनों याद रखिएगा, ये नोट बना लीजिए short. Next question, question number 5, the type of valve which is provided to control the flow of water in the distribution system at street corner and where the pipelines intersect is option A check valve, option B sluice valve, option C safety valve, option D score valve. देखिए चेक वाल्व क्या है? चेक वाल्व एक प्रकार का वन वे वाल्व भी बोला जाता है इसको। चेक वाल्व में वन वे मतलब वाटर जाएगा सामने, बैक फोर्स रोकने के लिए बीच बीच में पाइपिंग में बीच बीच में चेक वाल्व इस्तेमाल किया जाता है। ये वन वे या सिंगल वे वाल्व भी बोला जाता है इसको। सिंगल वे वाल्व या वन वे वाल्व या चेक वाल्व एक ही चीज है, इस्तेमाल किया जाता है जो कि बैक फोर्स को रोकने के लिए या वाटर हैमर को रोकने के लिए यूज किया जाता है कि वो वन वे एक तरफ से वाटर आप भेज सकते हो, अगर वाटर हैमर आया, बैक फोर्स आया तो अचानक वो एक गेट टाइप का रहता है, वो क्लोज आ जाता है फिर, दैट इज चेक वाल्व। ठीक है, दूसरा जो है हमारा स्लुइस वाल्व। स्लुइस वाल्व कहीं भी वाटर को एक डायरेक्शनाइज करने के लिए, चैनलाइज करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है हमेशा स्लुइस वाल्व, कॉर्नर में, जंक्शन में दिया जाता है। तीसरा है सेफ्टी वाल्व। प्रेशर बढ़ जान, अगर बढ़ जाता हो कभी तो रिलीज करने के लिए जो वाल्व इस्तेमाल किया that is safety valve. चौथा है हमारा स्कोर वाल्व। स्कोर वाल्व जो इस्तेमाल किया जाता है सेडिमेंटेड पार्टिकल्स को निकालने के लिए। बहुत बार वाटर ट्रांसपोर्टेशन के दौरान बहुत सा सेडिमेंटेशन मटेरियल, क्ले वगैरह नीचे जम जाता है, उसको निकालने के लिए, या जब हम वाटर स्टोरेज जो है वो साफ करेंगे टंकी, तब उसको वाटर को ड्रेन करने के लिए जो वाल्व इस्तेमाल किया जाता है स्टोरेज कैपेसिटी से, that is score valve. ठीक है, तो here the option will be sluice valve. देखिए चेक वाल्व से क्वेश्चन पूछता है बहुत बार कि वाटर हैमर को रोकने के लिए, बैक फोर्स को रोकने के लिए कौन सा वाल्व इस्तेमाल किया जाता है, that the answer will be check valve, right. Question number 6, area method of landfilling is most suitable when option A, area is unsuitable for excavation of trenches, option B, adequate depth of cover material is available at the site, option C, the water table is near the surface, option D, natural or artificial depression exist in the nearby. देखिए लैंडफिलिंग का बेसिकली तीन मेथड है, तीन मेथड है, एरिया मेथड, ट्रेंचिंग मेथड और नैपिंग मेथड। ठीक है, तो एरिया मेथड में क्या किया जाता है, एरिया मेथड में जो सर्टेन एरिया है जहां पे हमको वेस्ट मटेरियल डंप करना है, देखिए एरिया मेथड तभी अडॉप्ट किया जाता है अगर वाटर टेबल सरफेस से बहुत करीब है। गार्बेज को तो हम खोद के नीचे नहीं गाड़ सकते, सर्फ वाटर टेबल अगर सरफेस से करीब है तब ये मेथड इस्तेमाल किया जाता है। इस मेथड में किया क्या जाता है, यहाँ पे एक सर्टेन एरिया के ऊपर अगर फ्लैट एरिया है या थोड़ा सा डिप एरिया है, वहां पे अच्छे से स्प्रेड कर दिया जाता है गार्बेज मटेरियल को, और उसके ऊपर कवरिंग मटेरियल से उसको ढक दिया जाता है, मिट्टी हो, ग्रेवल हो, और उसके बाद कंपैक्ट कर दिया जाता है। That is area method. Trenching method क्या है, ट्रेंचिंग मेथड में हम लोग ट्रेंच, नाम से आप समझ पा रहे होंगे, ट्रेंच, पहले ट्रेंचिंग कर दिया जाता है, हाई राइज एरिया में होता है ज़्यादा, और मैक्सिमम जहाँ पे वाटर टेबल बहुत नीचे है, सरफेस से बहुत नीचे है वाटर टेबल, उस एरिया को ट्रेंच करके अच्छे से स्प्रेड करने के बाद, गार्बेज मटेरियल को स्प्रेड करने के बाद फिर वही मटेरियल से जो हम मिट्टी खोदे थे वहां से, उसी मटेरियल से कवर करके फिर हम लोग चला देते हैं रोलर। थर्ड में हम लोग दोनों का कॉम्बिनेशन आप बोल सकते हो, ठीक है, ये लगभग स्लोपी ग्राउंड में इस्तेमाल किया जाता है जहां पे मटेरियल को स्प्रेड करने के बाद कवर कर दिया जाता है। तो एरिया मेथड क्वेश्चन क्या है, एरिया मेथड अडॉप्ट करने के लिए मेन सुइटेबल कॉज क्या है, ऑप्शन सी हो जाएगा obviously, the water table is near the surface. Water table अगर सरफेस के करीब है तभी एरिया मेथड अडॉप्ट किया जाता है, अदरवाइज ट्रेंच मेथड के हिसाब हम लोग चला सकते, ठीक है। Question number 7, as a result of the stabilization of sewage effluent the most appropriate and products produced is chloride, plant nutrient, alkalinity या हार्डनेस। क्वेश्चन नंबर 7 का आंसर पता है आपको, वीडियो पॉज कीजिए और अपना कमेंट कीजिए आंसर।
Stabilization of sewage effluent, the most appropriate and product produced is alkalinity हो जाएगा यहाँ पे आंसर, ठीक है। चलिए next question, question number 8, for a given discharge the efficiency of sedimentation tank can be increase by. Discharge fixed है हमारा और एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए सेडिमेंटेशन टैंक हम लोग क्या कर सकते हैं? Option A increasing the depth of tank, option B decreasing the depth of tank, option C increasing the surface area of tank, option D decreasing the surface area of tank. क्या हो जाएगा आंसर? ये तो आना ही चाहिए। वीडियो पॉज कीजिए, आंसर लिखिए आप। क्वेश्चन नंबर 8 का क्या आंसर हो जाएगा? ऑप्शन सी, सरफेस एरिया को बढ़ाना होगा। सरफेस एरिया जितना बढ़ाएँगे पार्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन उतना अच्छे से होगा। जो सेडिमेंटेशन पार्टिकल जो धीरे धीरे नीचे आएगा, सेडिमेंट होगा, अगर एरिया ज्यादा होगा तो पार्टिकल को एरिया ज्यादा स्प्रेड एरिया, एरिया मिलेगा ज्यादा सेडिमेंटेशन होने के लिए। नहीं तो क्या होगा, अगर मान लीजिए एक पाइप जैसा एरिया दे दिया हम, तो क्या होगा, एक पार्टिकल दूसरे पार्टिकल के ऊपर कोलाइड कर जाएगा। इसीलिए अगर एरिया ज्यादा बड़ा होगा तो वहां पे अच्छे से सेडिमेंटेशन काम कर पाएगा। तो increasing the surface area of tank. चलिए question number 9, the type of valve which is provided on the suction pipe in a tube well. ये बहुत अच्छा सवाल है। <clears throat> The type of valve which is provided on the suction pipe in a tube well is option A air relief valve, option B pressure relief valve, option C reflux valve, option D sluice valve. बताइए क्या आंसर होगा। Question number 9, question number 9 comment कीजिए answer. Option will be option C reflux valve. हमेशा याद रखिएगा ट्यूबवेल में रिफ्लक्स वाल्व, आंख बंद करके, ठीक है। Next question, question number 10, composting and lagooning is the method of option A sludge digestion, option B sedimentation, option C sludge disposal, option D filtration. देखिए कंपोस्टिंग और लगूनिंग, कंपोस्टिंग क्या है? कंपोस्टिंग आप नाम सुने होंगे, कंपोस्ट, अ, सार आता है, फर्टिलाइजर, कंपोस्ट फर्टिलाइजर आप नाम सुने होंगे। कंपोस्टिंग एक प्रकार का स्लज डिस्पोजल मेथड है जहां पे ऑर्गेनिक वेस्ट जो है वो ट्रेंच करके एक छोटा एक एरिया के ऊपर ट्रेंच करके फिर वहां पे डाल दिया जाता है, कुछ कुछ कार्बन बेस्ड मटेरियल के साथ, जैसे, अ, वुड का टुकड़ा, ठीक है, रुई, वेस्टेड मटेरियल, इस सब के साथ डाल दिया जाता है और ढक दिया जाता है। और फिर धीरे-धीरे वो ऑर्गेनिक जो बैक्टीरिया होता है उस मटेरियल को डिकम्पोज कर देता है और वॉल्यूम में लगभग 50% तक घट जाता है, 50% घट जाता है। अब उसको बहुत बार एज ए खाद भी इस्तेमाल कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। तो इसको बोलते हैं कंपोस्टिंग। आप लोग नाम सुने होंगे कंपोस्ट फर्टिलाइजर, तो यहीं से है कंपोस्ट फर्टिलाइजर, कंपोस्टिंग से। दूसरा है हमारा लगूनिंग। लगूनिंग में क्या किया जाता है, यहाँ पर स्लज को, लिक्विड जो स्लज है उसको क्या किया जाता है, पंप करके एक एरिया पे स्प्रेड कर दिया जाता है, सनलाइट आता जाता रहे एकदम, और अच्छे से सेडिमेंट हो जाता है, फिर उसमें ट्रीट किया जाता है आगे। तो दोनों ही कंपोस्टिंग और लगूनिंग दोनों ही जो है स्लज डिस्पोजल का मेथड है।
Question number 11, the specific gravity of sewage, ये तो आता ही है, हर बार आता है ये question. The specific gravity of sewage, option A much greater than 1, option B slightly less than 1, option C equal to 1, option D slightly greater than 1। इसका वीडियो पॉज कीजिए, क्वेश्चन नंबर लिखिए 11 और उसका आंसर लिखिए। क्वेश्चन नंबर 11 का आंसर लिखिए। देखिए स्पेसिफिक ग्रेविटी ये सीवेज का होता है 1.2 से 1.4 के बीच में, 1.2 से 1.4 के बीच में। तो obviously the answer will be the option D, slightly greater than 1, correct. Next question, question number 12, which of the following retards the self purification of steam? High temperature, sunlight, satisfying oxygen demand या none of the above. देखिए स्ट्रीम का सेल्फ प्यूरिफिकेशन क्या है, सेल्फ प्यूरिफिकेशन कब होता है? कोई भी स्ट्रीम अगर अपने आप एक, मतलब, आर्टिफिशियल नहीं, नेचुरल प्रोसेस के द्वारा प्यूरिफाइड होता हो, that is self purification. कब होता है ये? जब डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन के मात्रा धीरे धीरे बढ़ने लगता है। डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन बढ़ेगा, धीरे धीरे वो सेल्फ प्यूरिफिकेशन कंप्लीट होगा। डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन कब कब बढ़ता है? नंबर 1, अगर टेम्परेचर ज्यादा हो तो धीरे धीरे ऑक्सीजन का मात्रा बढ़ने लगता है। ऑप्शन, अ, क्या हो जाएगा दूसरा, अगर सनलाइट है, सनलाइट में बहुत सारा बैक्टीरिया ऐसा होता है जो कि सनलाइट को एब्जॉर्ब, मतलब, अ, पत्ता वाला फंक्शन है, होता है ना, जो पेड़ पौधा जैसे, अ, अपना काम करता है उस प्रोसेस में, क्लोरोफिल, तो उसी प्रोसेस में क्या करता है, कार-, सनलाइट के द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करता है, ऑक्सीजन रिलीज करता है वाटर में, carbon dioxide absorb, oxygen release, तो सनलाइट की वजह से हो सकता है। तो डिजॉल्व ऑक्सीजन <clears throat> जैसे ही बढ़ेगा वैसे ही सेल्फ प्यूरिफिकेशन प्रोसेस चालू हो जाएगा। तो यहाँ पे कोई भी ऑप्शन हमको नहीं दिख रहा है जो कि रिटायर्ड करे, यानी कि, अ, सेल्फ प्यूरिफिकेशन सिस्टम को स्लो डाउन कर दे। हाई टेम्परेचर नहीं, टेम्परेचर जितना बढ़ेगा उतना डिजॉल्व ऑक्सीजन का मात्रा भी बढ़ेगा, यानी कि प्यूरिफिकेशन भी बढ़ेगा। सनलाइट नहीं, इसमें भी डीओ, अ, बढ़ेगा डीओ, तो उससे भी रिटार्ड नहीं होगा, एक्सेलरेट हो जाएगा। Option C satisfying oxygen demand, अगर हम एक्सटर्नली ऑक्सीजन डिमांड को हम फुलफिल करें तो भी तो बात एक ही है, ऑक्सीजन बढ़ा यानी कि प्यूरिफिकेशन एक्सेलरेट हो गया, तो नन ऑफ the above हो जाएगा। चलिए question number 13, dissolved oxygen in stream is option A maximum at noon, option B minimum at noon, option C maximum at midnight, option D same throughout the day. इसका तो आंसर आना ही चाहिए। अभी हम लोग डिस्कशन क्या कर रहे थे, डिजॉल्व्ड ऑक्सीजन कब ज्यादा होगा, दोपहर में ज्यादा होगा maximum at noon, minimum at noon कम होगा, मिडनाइट में ज्यादा होगा। डिजॉल्व्ड ऑक्सीजन बढ़ता कब है, जब टेम्परेचर ज्यादा होता है, जब सनलाइट पूरा ज्यादा होता है, तो वो कब होगा, दोपहर में ज्यादा होता है, तो मैक्सिमम एट नून हो जाएगा, 13 का ए हो जाएगा option.
Question number 14, chlorine is used in the treatment of sewage to option A help grease separation, option B aid flocculation, option C increase the biochemical oxygen demand, option D to avoid bulking of activated sludge. Chlorine कब इस्तेमाल किया जाता है सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में? देखिए, एक प्रकार का फंगी होता है जो कि बल्किंग ऑफ सीवेज के लिए रिस्पॉन्सिबल है। बल्किंग ऑफ सीवेज में क्या होता है, वो सेटल नहीं करने देता है, सेटलमेंट को रोकता है वो। तो इसीलिए उस फंगी को अवॉइड करने के लिए हम लोग क्लोरीन ट्रीटमेंट करते हैं, ठीक है, जिससे सेटल आसानी से हो जाता है। तो option D will be the correct answer, to avoid the bulking of activated sludge. Next question, question number note करते जाइएगा, छोटा छोटा नोट्स बनाते जाइएगा। Question number 15, corrosion in concrete sewer is caused by option A septic condition, option B chlorine, option C dissolved oxygen, option D nitrogen. Corrosion क्यों होता है कंक्रीट सीवर में? सेप्टिक कंडीशन की वजह से, क्लोरीन की वजह से, डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन की वजह से, नाइट्रोजन की वजह से। देखिए, कोरोजन सेप्टिक कंडीशन में क्यों होता है? सीवर में क्या रहता है? सल्फर, ठीक है, समझिए आप बात को। क्लोरीन सीवेज में रहता है सल्फर, सेप्टिक सीवेज में सल्फर रहेगा ही रहेगा। बैक्टीरिया क्या करता है? सल्फेट को सल्फाइड में ट्रांसफर करता है, वो कन्वर्ट कर देता है। सल्फाइड धीरे धीरे जैसे ही सीवेज की ऊपरी लेयर में आने शुरू होता है, मतलब टॉप लेयर में पहुंच जाता है धीरे धीरे, फिर वो एयर कांटेक्ट में आके सल्फाइड जो है हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करके न्यू फॉर्मेशन करता है, जिसका नाम है हाइड्रोजन सल्फाइड, H2S। पहले सल्फेट था, सल्फाइड हुआ, सल्फाइड ऊपरी लेयर में आ गया, ऊपरी स्तर में आ गया, फिर फिर एयर इंटेक के साथ साथ वो हाइड्रोजन सल्फाइड में कन्वर्ट हो गया। फिर बैक्टीरिया हाइड्रोजन सल्फाइड को H2SO4 sulphuric acid में कन्वर्ट कर देता है वो, और सल्फ्यूरिक एसिड जो है कंक्रीट में वो कोरोशन के कारण बनता है और धीरे धीरे कंक्रीट स्ट्रक्चर को कोलैप्स कर देता है। तो मेन स्ट्रक्चर, मेन रीजन क्या है? Septic condition. Question number 16, the primary air pollutants is, the primary air pollutants is option A ozone and carbon monoxide, option B nitrogen oxide and ozone, option C sulphur dioxide and ozone, option D sulphur dioxide and nitrogen oxide. बताइए क्या होगा? वीडियो पॉज कीजिए, क्वेश्चन नंबर 16 के आंसर लिखिए। क्या हो जाएगा? Primary air pollutants, sulphide dioxide and nitrogen oxide. Option D will be the correct answer. Okay, question number 17, the primary pollution caused by incomplete combustion of organic matter. The primary pollution caused by incomplete combustion of organic matter. पहले बताइए जो इनकम्प्लीट कंबशन होता क्यों है? लैक ऑफ ऑक्सीजन के वजह से इनकम्प्लीट कंबशन होता है। कंबशन इंजन में कंप्लीटली वो बर्न नहीं कर पाता है, लैक ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है। तो प्राइमरी पॉल्यूटेंट जो मतलब उससे फॉर्मेशन होता है वो क्या है? द प्राइमरी पॉल्यूटेंट जो कि इनकम्प्लीट ऑर्गेनिक मटेरियल का जो इनकम्प्लीट कंबशन है, फुल्ली बर्न नहीं हो पाया, उसके वजह से पहला कंपोनेंट जो निष्कर्ष होता है that is carbon monoxide. Option B will be the correct answer. Incomplete combustion की वजह से कार्बन मोनोऑक्साइड का उत्पत्ति होता है। Next question, question number 18, well oxidized, well oxidized sewage will contain nitrogen largely in the form of option A nitrates, option B free ammonia, option C nitrites, option D all of the above. बताइए क्या होगा? नाइट्रोजन के क्या फॉर्मेशन में रहता है? देखिए नाइट्रोजन है यानी कि ऑर्गेनिक कंपाउंड मौजूद था, अब फुल्ली कंपोज्ड हो चुका है, that's mean for in the form of nitrates. Nitrites एक प्रकार का टॉक्सिक मटेरियल है, उसको हटा दीजिए आप। नाइट्रेट्स मौजूद है यानी कि फुल्ली कंपोज्ड हो चुका है, ठीक है। तो option A will be the correct answer. Well oxidized sewage will contain sulfur largely in the form of sulfide, sulfate, hydrogen sulfide, option D all of the above. तो हम लोगों ने दो क्वेश्चन पढ़ा यहाँ पे important. Nitrogen fully oxidise sewage में नाइट्रोजन रहेगा नाइट्रेट्स फॉर्म में और सल्फर भी रहेगा सल्फेट फॉर्म में। नाइट्रोजन नाइट्रेट्स फॉर्म में रहता है और सल्फर भी सल्फेट फॉर्म में रहता है, ठीक है। The last question, question number 20, most of the bacteria in sewage are option A anaerobic, option B pathogenic, option C parasitic, option D saprophytic. बताइए क्या होगा? देखिए <clears throat> एनारोबिक बैक्टीरिया जो है वो कंपोस्ट तो करता ही है, कंपोजिशन में मदद करता है और मीथेन गैस के लिए रिस्पॉन्सिबल है एनारोबिक बैक्टीरिया। दूसरा है पैथोजेनिक। पैथोजेनिक एक प्रकार का डिजीज बैक्टीरिया है, डिजीज के लिए रिस्पॉन्सिबल है। ऑप्शन सी जो है parasitic. Parasitic is a kind of organism जो कि फूड सोर्सिंग करता है दूसरा ऑर्गेनिज्म से। ऑप्शन डी जो है सेप्रोफाइटिक। सेप्रोफाइटिक एक प्रकार का वो बैक्टीरिया है जो कोई भी डेड ऑर्गेनिज्म के अंदर रहता है और उसको डिकम्पोज करता है, डिकम्पोज करके ऑर्गेनिक और नॉन ऑर्गेनिक कंपाउंड में उसको ब्रेक कर देता है, ठीक है। So for the question number 20, most of the bacteria in sewage will be the saprophytic. Option D will be the correct answer. उम्मीद है आज का क्लास आप समझे हैं बहुत कुछ। अगर आप प्रीवियस क्लास नहीं दिखे हैं, देखे हैं तो उसको अटेंड कीजिए जाके। कल जो है मॉक टेस्ट रिलीज हो जाएगा। आज 7 क्लास कंप्लीट हो चुका है। कल मॉक टेस्ट का वीडियो लिंक, मॉक टेस्ट का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। हर दिन important MCQ पाने के लिए हमें इंस्टाग्राम में जरूर फॉलो कीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। अपना ध्यान रखिए, फिर मिलते हैं कल। जय हिंद, जय भारत।